Hi everyone, I hope you are doing great. मैं रुपेश कुमार मिश्रा अपने YouTube channel brainstorm Ed पर आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग Lnmu part 3 examination 2024 के लिए जो 8 अप्रैल से आप लोग का परीक्षा का डेट निर्धारित किया गया है जनरल और environmental studies का। हालांकि एग्जामिनेशन का मैं बात करूं तो 18 मार्च 2024 से आपका एग्जामिनेशन तो स्टार्ट हो गया है, लेकिन 18 से लेकर के और 7 तारीख तक आपका अप्रैल में चलेगा ऑनर्स पेपर का एग्जामिनेशन, हर एक ऑनर्स का। और जनरल और environmental studies जो कि एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन 100 क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जामिनेशन में, ओएमआर सीट पर ए बी सी डी आपको ऑप्शन मिलेगा। तो एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन में 4 में से कोई एक ऑप्शन होता है वो सही होता है, आपको पता होगा, जिसको हम लोग ऑब्जेक्टिव टाइप बोलते हैं। तो इस पर ऑलरेडी मैंने 5 से 6 सेट अपलोड कर दिया है। 2023 का भी क्वेश्चन मैंने डिस्कस किया था आर्ट्स वालों के लिए। तो आज की वीडियो में एक बार फिर हम लोग यहाँ पर प्रोसीड करेंगे जनरल और environmental studies की एक और सीरीज में। बहुत ही डिटेल में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो चैनल पे जितने भी लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बगल में बेल आइकॉन है ज़रूर प्रेस करके रखेंगे ताकि आने वाले वीडियोस का अपडेट नोटिफिकेशन आपको समय समय पे मिलता रहेगा। यूनिवर्सिटी से रिलेटेड हर एक कंटेंट, एजुकेशन से रिलेटेड हो, इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड हो, इस चैनल पर आपको देखने को मिलता रहता है। नाउ सबसे पहली बात है कि आप सभी को हैप्पी होली। वैसे तो मैं एक दिन के बाद बता-, बोल रहा हूँ, लेकिन सभी को होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। थोड़ा तबीयत अस्वस्थ होने के कारण आवाज़ में शायद आपको कहने का मतलब है घरघराहट सा महसूस हो रहा होगा, लेकिन अभी जो मौसम चेंज हुआ है उस कारण से थोड़ा आवाज़ में चेंजिंग आ गया है। आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग मेन पॉइंट पे। देखिए, दूध की शुद्धता मापी जाती है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डिटेल में हम लोग डिस्कस करेंगे। और जितना मैं सेट बता रहा हूँ उसको आप देखते जाओ, पूरा वीडियो आपको गौर से देखना है। इससे पहले वाला पुराना वीडियो भी जाके देखो, निश्चित रूप से आपको एग्जामिनेशन में हेल्प करेगा। तो दूध की शुद्धता जो मापी जाती है वो मापी जाती है लैक्टोमीटर के द्वारा। देखो यहाँ पे हालांकि उत्तर लिखा हुआ है लेकिन कहीं कहीं पे मिसप्रिंट रहता है, तो उसको भी मैं सुधार करके बताऊंगा। ऐसा नहीं कि आपको याद कर लेना है वही जो गलत उत्तर है, कहीं कहीं मिसप्रिंट होता है, ज़्यादातर जगह सही होता है। तो मानव का जो सामान्य रक्त <clears throat> दबाव होता है वो होता है, आपने हमेशा से सुना होगा one twenty by eighty M M H G. H G का मतलब पारा होता है, एक सौ बीस बट्टे अस्सी मिलीमीटर होना चाहिए मानव का रक्त दबाव। देखिए, निम्न में से कौन हृदय रोग की जांच में काम आता है? तो ये ई सी जी जो है ये आपका हृदय रोग की जांच में काम आता है। तो ये सब कुछ सही है, ऑप्शन बी याद रखना है, ई सी जी। ठीक है, अगला देखो, भारतीय वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम ये कब लागू हुआ था? वाइल्ड लाइफ एक्ट जो है ये लागू हुआ था आपका 1972 में, आपने काफ़ी बार सुना होगा। तो इसका राइट ऑप्शन 1972 हो जाएगा।
देखिए ऑब्जेक्टिव में ये फ़ायदा होता है कि आप अगर वीडियो में देख के जाओगे, एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आपको मिलेगा तो आपको लगेगा कि हाँ मैंने कहीं ना कहीं तो इसको पढ़ा है, आराम से उसको आप सॉल्व कर दोगे, कोई निगेटिव मार्किंग तो है नहीं। तो आपको कोशिश करना है कि 100 आउट ऑफ 100 क्वेश्चन एग्जाम में सॉल्व करके आना है। तीन घंटे का समय मिलता है, बहुत काफ़ी है वो, उतना आराम से आप दो घंटे के अंदर आराम से भी सॉल्व करोगे तो आपका पेपर सॉल्व हो जाएगा। तो पैनिक नहीं होना है। मैं जितना बस बताते जा रहा हूँ, जो रूल में बताते जा रहा हूँ उस हिसाब से आपको फॉलो करना है, और जितना सीरीज मैं जी के जी एस का ला रहा हूँ सबको आपको देखना है और अपने कलीग्स के साथ भी उसको शेयर करना है ताकि वो लोग भी यहाँ से अपना तैयारी कर सकें। कांग्रेस के जन्म के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? कांग्रेस का जन्म मतलब अठारह सौ पचासी ईस्वी का बात हो रहा है, और कांग्रेस का फॉर्मेशन किया था एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने। कहाँ पे? गोकुलदास तेजपाल संस्कृत स्कूल जो कि मुंबई में है, ठीक है। तो उस समय भारत का जो गवर्नर जनरल था वो था आपका लॉर्ड डफरीन। लॉर्ड डफरीन उस टाइम में भारत के गवर्नर जनरल थे। अगर गोद निषेध की नीति भारत में किसने लागू की तो इसका उत्तर होगा लॉर्ड डलहौजी। इसने जो है गोद निषेध की नीति को लागू किया था लॉर्ड डलहौजी ने। लॉर्ड रिपन का भी आपने नाम सुना होगा, लॉर्ड कर्जन का भी आपने नाम सुना होगा, डफरीन का भी आपने नाम सुना, डलहौजी का भी नाम सुना। तो गोद निषेध नीति भारत में डलहौजी ने लाई। गीत गोविंद की रचना किसने की? बहुत सिंपल क्वेश्चन है, तो ये Jaydev will be the right answer कि गीत गोविंद का रचना जयदेव ने किया था। भारत का जो राष्ट्रीय खेल है वो क्या है? भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी है। एक बात मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, कैच है थोड़ा सा। मैंने इस, इससे पहले दो वीडियो पहले मैंने बताया था कि ना ऑफिशियली जो है <clears throat> भारत का ना राष्ट्रीय कोई खेल है और ना ही कोई राष्ट्रीय भाषा है। माना जाता है हॉकी, लेकिन ऑफिशियल रूप से अभी तक इंडिया का कोई भी राष्ट्रीय खेल है ही नहीं। लेकिन यहाँ पे ऑप्शन के हिसाब से क्वेश्चन जो पूछा गया तो ऑब्वियसली हमको हॉकी ही टिक करना है, लेकिन आप कहीं भी चेक कर लो ऑफिशियल डिक्लेयर नहीं हुआ है ना भारत का राष्ट्रीय भाषा और ना ही भारत का राष्ट्रीय खेल। भारत का राष्ट्रीय भाषा क्या है? हिंदी है? नहीं, भारत का राष्ट्रीय भाषा कुछ नहीं है, वैकेंट है वहाँ पे, वैकम है एक तरह से समझो तो। <clears throat> ऑफिशियल लैंग्वेज है हिंदी और इंग्लिश, भारत का राष्ट्रीय भाषा नहीं है, लेकिन सब बोलते हैं भारतीय राष्ट्र, भारत का राष्ट्रीय भाषा है तो हम भी बोल देते हैं कि भारतीय राष्ट्रीय भाषा हिंदी ही है, लेकिन एक्चुअल में देखा जाए तो there is no national language और national sport of India officially. आगे बढ़ते हैं। प्रथम एशियाई खेल कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था आपका नई दिल्ली में प्रथम एशियाई खेल। ये सब तो गलत उत्तर है। सार्क का मुख्यालय स्थित कहाँ पे है? सबसे पहले सार्क के बारे में आप जानो। सार्क का फुल फॉर्म क्या है? South Asian Association for Regional Cooperation. South Asian Association, Association for regional cooperation, ठीक है। ये सार्क का फुल फॉर्म है। तो इसका जो हो सकता है फुल फॉर्म पूछ दे आपको, मैंने इसलिए आपकी जानकारी के लिए लिख दिया। तो इसका जो मुख्यालय है वो एक्चुअली में है आपका काठमांडू। और मैं आपसे पूछूं ये काठमांडू कहाँ है, तो बच्चे बच्चे को पता है कि ये है कहाँ पे, नेपाल में। नेपाल का राजधानी कहाँ पे है, काठमांडू। द्रव तत्व कौन सा है, तो ये पारा जो है ना, एच जी और ब्रोमीन जो होता है, ये आपका रूम टेम्परेचर पे भी लिक्विड फॉर्म में होता है। तो द्रव तत्व क्या है, पारा। ब्रोमीन भी रहे तो ब्रोमीन भी इसका उत्तर होगा, बाकी ये तीनों द्रव तत्व नहीं है। तो option C will be the right answer. ऊष्मा का सबसे अच्छा सुचालक कौन सा है, तो चांदी जो है ना, ये ऊष्मा का सबसे अच्छा सुचालक है, बेस्ट कंडक्टर ऑफ हीट कौन सा है, चांदी। वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग करते हैं, तो बैरोमीटर जो है इसका उपयोग हम लोग वायुमंडल के दबाव को मापने के लिए करते हैं। अल्टमीटर का भी आपने पता होगा, विंड का स्पीड के लिए, हाइड्रोमीटर के भी बारे में पता ही है आपको, और मैनोमीटर के बारे में। तो राइट ऑप्शन आपका बैरोमीटर हो जाएगा। सूर्य की रोशनी पृथ्वी तक पहुंचती है, कितना समय लगता है, तो आठ मिनट बीस सेकेंड लगता है। यहाँ पर ट्वेंटी सेकेंड भी आपको ऐड कर देना, एट मिनट ट्वेंटी सेकेंड सूर्य का रोशनी को समय लगता है पृथ्वी तक पहुंचने के लिए। तो कहीं भी आठ मिनट दिखे सूर्य की रोशनी से रिलेटेड, तो वहाँ पे आपको ओ एम आर पे फिल कर देना है, रंग देना है। भारतीय सिनेमा के जनक के रूप में किसको जाना जाता है, देखिए इसमें थोड़ा मुझे कन्फ्यूजन लग रहा है, पृथ्वीराज कपूर होना चाहिए, इसको आपको चेक कर लेना है। इस क्वेश्चन में थोड़ा डाउट है, आप गूगल पे एक बार चेक करोगे इस क्वेश्चन के बारे में। पृथ्वीराज कपूर, क्योंकि कपूर खानदान के बारे में बोला जाता है कि वही भारतीय सिनेमा के जनक हैं। बाय the way एक बार आप चेक करके ज़रूर बताना कि इसका राइट आंसर ए होगा या फिर डी होगा, जिसका नाम होगा वो भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। वीडियो के कमेंट बॉक्स में आपको किस टॉपिक पर अगला वीडियो चाहिए वो आप ज़रूर बताओगे। जब अपना राय आप बताते हो तभी पता चल जाता है, चल पाता है कि आगे आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए। भारत सरकार द्वारा महत्तम योगदान के लिए दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया जाता है। बहुत ही सिंपल है, तो सिनेमा जगत में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया जाता है। भारत की पहली फिल्म कौन सी थी? तो ये जो राजा हरिश्चंद्र है ना, राजा हरिश्चंद्र बोलते हैं ना, सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र, तो ऑप्शन ए इसका राइट होगा। शांति काल में सर्वोच्च सर्वोच्च वीरता जो पुरस्कार है उसको हम लोग बोलते हैं अशोक चक्र। ये होता है गैलेंट्री अवार्ड, परमवीर चक्र, वीर चक्र, ठीक है। ये शांति काल पूछ रहा है तो Ashok Chakra will be the right answer. Bharat Ratna पाए पाने वाली भारत की प्रथम महिला कौन थी? तो ये इंदिरा गांधी जो है, जो कि भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री भी कह सकते हैं, हालांकि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो जवाहरलाल नेहरू। लेकिन भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री, अभी तक एक ही महिला प्रधानमंत्री बनी है, वो है श्रीमती इंदिरा गांधी। लेकिन प्रथम प्रधानमंत्री पूछे तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। दूसरे थे गुलजारी लाल नंदा, जो शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए आए हुए थे। तीसरे थे लाल बहादुर शास्त्री जी। तो इंदिरा गांधी जो है भारत की रत्न पाने वाली पहली भारतीय महिला थी। किस क्षेत्र में ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है? तो ये आपका साहित्य के क्षेत्र में, मतलब कि इसको हम लोग लिटरेचर बोलते हैं, लिटरेचर के क्षेत्र में आपका ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है, याद रखना है आपको। भारत में दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो है पद्म विभूषण, सबसे बड़ा कौन सा है? तो भारत रत्न, ठीक है। उसके बाद है आपका पद्म विभूषण, फिर है आपका पद्म भूषण। तो सर्वोच्च, दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पूछ रहा है तो Padma Vibhushan will be the right answer. Bharat प्रथम भारतीय परमाणु रिएक्टर था, कहाँ पे था? तो राइट ऑप्शन इसका होगा अप्सरा। उसका नाम क्या था? अप्सरा। इसरो का मुख्यालय कहाँ पे? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बंगलुरु। इसरो का, इसरो मतलब होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, और इसका स्थापना कब हुआ था इसरो का, मतलब एस्टेब्लिशमेंट, वो हुआ था 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को। डेट याद रखना है, ठीक है। उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी को आपका हुआ था डीआरडीओ को, डीआरडीओ का defence research and development organisation. ISRO के बारे में पूछ रहा है, एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मैंने आपके सामने यहाँ पर क्या कर दिया, इनकॉर्पोरेट कर दिया। चमगादड़ है, चमगादड़ एक स्तनधारी है, ऑप्शन will be ए. निम्न में से किस रक्त समूह के व्यक्ति को शाश्वत दाता कहा जाता है, जो सबको ब्लड दे सकते हैं? तो ओ ग्रुप वाले, ठीक है। हम लोग तो वैसे ए बी निगेटिव से बिलोंग करते हैं, <laughs> जो कि बहुत ही कम लोगों का होता है। प्रत्येक सौ आदमी में से एक से दो लोग ही ऐसे होते हैं जिसका ए बी निगेटिव होता है। ल्यूकेमिया बीमारी संबंधित है किससे? खून से, ऑप्शन बी। मानव खाद में लोहे की कमी से क्या होता है? तो एनीमिया जो है, मैंने बताया था ना, माइक्रोलिटिक एनीमिया, ये सब बताया था, तो लोहे की कमी से एनीमिया होता है, बस इतना याद रखना। स्कर्वी जो होता है विटामिन सी की कमी से होता है। विटामिन रिकेट्स के बारे में पता होगा आपको, विटामिन डी की कमी से होता है, मैं बता चुका हूँ पहले ही। किसकी कमी से डायबिटीज़ बीमारी होता है? तो इंसुलिन जो पैनक्रियाज में बनता है, मेंटेन होता है, इसकी कमी से हमारा डायबिटीज़ बीमारी होता है। एक सामान्य व्यक्ति प्रति मिनट कितना औसत हृदय गति होता है? तो ऑप्शन ग अस्सी होता है। सबसे अधिक बुद्धिमान स्तनधारी है तो आपका डॉल्फिन जो है ये आपका बुद्धिमान स्तनधारी होता है, ऑप्शन बी।
पेडोलॉजी अध्ययन है, ये पेडोलॉजी जो होता है वो मिट्टी का अध्ययन है, सॉइल का। किस तारे को शाम का तारा एवं सुबह का तारा के नाम से जाना जाता है? तो शुक्र को सुबह का तारा एवं शाम का तारा के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखो, कौन सा ग्रह लाल ग्रह के नाम से भी जाना जाता है? तो लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है आपका मंगल जो है ना, ये लाल ग्रह है। पृथ्वी के सबसे नज़दीक कौन सा ग्रह है? तो बुध जो है ये पृथ्वी के सबसे नज़दीक का प्लैनेट है। हमारे सौर मंडल में किस ग्रह को राक्षस ग्रह के रूप में भी जाना जाता है? तो बृहस्पति जो है, इंग्लिश में शायद इसको जुपिटर बोला जाता है, ये एक राक्षस ग्रह है, बहुत ही जायंट है, मैमूथ है, इसलिए इसको राक्षस ग्रह कहा जाता है। निम्न में से किस राज्य में वुलर झील स्थित है? तो जम्मू एंड कश्मीर में आपका वुलर झील स्थित है। निम्न में से कौन झीलों में एक नमकीन पानी की झील है? तो सांभर झील, ये जो है नमकीन पानी का क्या है, झील। गर्मी में उत्तरी मैदानों में बहने वाली हवा को क्या कहते हैं? इसको कहते हैं हम लोग लू, बोलते हैं ना हम लोग कि देखो उसको लू लग गया, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी होगा, मतलब कि गौ। भारत में मानसून लगभग पहुंचता है आपका जून के प्रारंभ में, ऑप्शन will be, देखते हैं ना जून के महीने में आपका कितना बरसात स्टार्ट हो जाता है। निम्न में से किस स्थान पर विश्व की सर्वाधिक वर्षा होती है? तो मेघालय में है आपका मौसिन राम, यहाँ पर आपका सर्वाधिक वर्षा होता है भारत में। पूछ रहा है विश्व में सर्वाधिक वर्षा, तो ये मौसिन राम होगा। काली मिट्टी किस नाम से जाना जाता है? तो काली मिट्टी को हम लोग रेगूर मिट्टी भी बोलते हैं, तो ऑप्शन will be सी। निम्न में से किस राज्य में काली मिट्टी प्रमुखता से पाई जाती है? तो महाराष्ट्र जो है इसमें काली मिट्टी प्रमुखता से पाई जाती है। यहाँ से हम लोग का और 50 क्वेश्चन लगभग कंप्लीट हो गया। इससे पहले हम लोग लगभग 300-400 क्वेश्चन देख चुके हैं। धीरे धीरे करके और हम लोग 1000 क्वेश्चन का सेट लाएंगे। इतना आप याद कर लोगे तो आपको Lnmu के अलावा दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में भी ये ऑब्जेक्टिव हेल्प करेगा। गेस पेपर आप लोग मार्केट से चाहो तो रेखा पब्लिकेशन का खरीद सकते हो, बहुत ही बेस्ट है। भारत के बृहत मैदानों किस मिट्टी के बने हैं? तो जलोढ़ मिट्टी के बने हैं। निम्न में से कौन सबसे कड़ा तत्व है? जो हीरा जो है ना, ये सबसे कड़ा तत्व है। अगला क्वेश्चन देखिए, विटामिन सी का रासायनिक नाम जो है उसको हम लोग बोलते हैं साइट्रिक अम्ल, साइट्रिक एसिड। एल्यूमिनियम का जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण अयस्क है, मतलब कि ओर जिसको हम लोग बोलते हैं, वो क्या है? Bauxite. Option will be A. शुष्क बर्फ का जो रासायनिक नाम है उसको हम लोग बोलते हैं ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। CO2 हो गया तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड जो है आपका शुष्क बर्फ का रासायनिक नाम। निम्न में से कौन अम्लीय स्वभाव का है? तो सिरका जो होता है ये आपका एसिड नेचर का होता है। आपने देख लिया, यहाँ से भी मैंने आपको 50 क्वेश्चन बताया। निश्चित रूप से आपको इस चैनल पर जुड़ने से फ़ायदा ही फ़ायदा है। आपको एजुकेशन रिलेटेड, यूनिवर्सिटी रिलेटेड हर एक कंटेंट, हर एक अपडेट इस चैनल पे आपको देखने को मिलते रहेगा। तो चैनल के साथ निश्चित रूप से जुड़ जाइए और आप लोगों से निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करके रखिए। अगले वीडियो में हम लोग कुछ और खास टॉपिक के साथ मिलेंगे। चैनल पर जुड़े रहने के लिए, अपना प्यार बनाए रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।